Sir admission of partner क्यों है, admission of partner काहे कर रहे हैं, देखते हैं। चलिए, ये रहा हमारा पहला question. Raju and Shyam are partners in a firm sharing profits and losses in the ratio of three is to one. They are sharing profits and losses in the ratio of three is to one. मतलब क्या, Baburao is to pay thirty thousand as his capital for one fifth share in future profit. का मतलब क्या, अभी एक पॉइंट ये आता है कि सर क्यों नए पार्टनर को लाए हम। राजू ने कितना रुपया सैक्रिफाइस किया, सेवेंटी फाइव रुपया सैक्रिफाइस किए लाए रे बाबा। तो हम दोनों राजू श्याम मिलके बाबूराव को क्या बोलेंगे, आज से हम तेरे लिए सैक्रिफाइस कर रहे हैं, तो इस सैक्रिफाइस की कीमत तो दे। और इसीलिए ये कॉन्सेप्ट है sacrifice ratio का। एंड he should pay, ही म्हणजे हु, ही म्हणजे बाबूराव should pay rupees छह हजार एज गुडविल। जनरल रिजर्व ये जमा किया था दो लोग ने मिलके, अभी तीसरा नया पार्टनर आ रहा है, तो अभी राजू और श्याम क्या बोलेंगे, अभी अगर जनरल रिजर्व खड़ा करना है तो तीनों मिलके वापस से जीरो से खड़ा करेंगे। ये हुआ अपना बोल सकते हो टेबल पोस्टिंग। तो इसका एक इफेक्ट, ये सारे क्या है एडजस्टमेंट, इसके कितने इफेक्ट होंगे, सिंपल। तो एडजस्टमेंट पढ़ के टिक करते हैं ना यार, तो इधर भी टिक करेंगे। To profit on revaluation transfer to, बताइए किसको ट्रांसफर करेंगे, पार्टनर्स कैपिटल का जो बैलेंस है वो तो बैलेंस शीट में जाएगा ही, कैश अकाउंट का बैलेंस भी बैलेंस शीट में जाएगा। सर पार्टनरशिप फर्म में पार्टनर्स कितने होते हैं, मिनिमम, ऑब्वियसली सर मिनिमम दो होंगे तभी तो पार्टनर होगा ना, तभी तो पार्टनरशिप होगा। अभी सर Admission of partner क्यों है, Admission of partner काहे कर रहे हैं, देखते हैं। चलिए तो क्वेश्चन पढ़ते हैं सर, क्वेश्चन पढ़ते हुए अपन कॉन्सेप्ट डिस्कस करेंगे। ओके, ये रहा हमारा पहला question. Raju and Shyam are partners in a firm sharing profits and losses in the ratio of three is to one. So एक फर्म है जिसमें दो पार्टनर्स है, यानी दो मालिक है, राजू एंड श्याम, जो प्रॉफिट्स शेयर कर रहे हैं कैसे, थ्री is to one में। मतलब किसका प्रॉफिट तीन है और किसका वन है बताएंगे। राजू तीन और श्याम एक। Sharing profits and losses in the ratio of three is to one मतलब क्या, अगर फर्म ने चार रुपया कमाया तो चार में से तीन रुपया राजू को मिलेगा और एक रुपया श्याम को मिलेगा। तो देखिए सर ये इनका बैलेंस शीट है, देखो दिया हुआ है, their balance sheet as on thirty first March two thousand fifteen was as follows. तो देखो राजू और श्याम बिजनेस कर रहे हैं सर, पता नहीं कब से करते होंगे, शायद बहुत टाइम से बिजनेस करते होंगे। तो उन लोग का बैलेंस शीट दिया हुआ है, तो उनके फर्म के, उनके बिजनेस के एसेट्स भी है। देखो ये दोनों जो फर्म चला रहे हैं, इनके फर्म का टोटल एसेट्स कितना है, एक लाख आठ हजार पांच सौ रुपया। और लाइबिलिटीज देखिए, लाइबिलिटीज में इनके कैपिटल्स है, राजू का कैपिटल लगा हुआ है फोर्टी फाइव थाउजेंड का और श्याम का कैपिटल है पच्चीस हजार का। कौन सा किसका कैपिटल ज्यादा है भैया? हाँ, राजू का कैपिटल ज्यादा है। तो देखो ना, प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में भी उसका असर दिखता है। राजू का शेयर तीन है और श्याम का शेयर एक है। नॉर्मली तो ऐसे ही होता है, जो ज्यादा कैपिटल लगाएगा वो ज्यादा प्रॉफिट में हिस्सा मांगेगा। तो देखो लाइबिलिटीज में कैपिटल तो ही पार्टनर्स के, और क्या है सर? और दिया है लाइबिलिटीज में क्रेडिटर्स अट्ठाईस हजार का क्रेडिटर है, बिल्स पेबल है फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड का, और जनरल रिजर्व है सिक्स थाउजेंड का। दिखता है जनरल रिजर्व। जनरल रिजर्व मतलब क्या सर? इन दोनों ने मिलकर अभी तक छह हजार रुपया इकट्ठा किया है, फ्यूचर में कुछ लगेगा तो वापरेंगे उसके लिए। मतलब टोटल लाइबिलिटीज भी एक लाख आठ हजार पांच सौ का है, तो ऑब्वियसली एसेट्स और लाइबिलिटीज का total has to be same. अब क्या बोला चेक करना। Baburao is admitted as a partner in the firm on first April two thousand fifteen on the following terms. Baburao एक व्यक्ति है जिसको पार्टनर की तरह एडमिट किया गया है इन the firm एक अप्रैल दो हजार पंद्रह को, ऑन the following terms. और टर्म्स क्या है देखना, Baburao is to pay thirty thousand as his capital for one fifth share in future profit. मतलब बाबूराव को तीस हजार रुपया कैपिटल पे करना है और उसका फ्यूचर में प्रॉफिट शेयर कितना होगा, वन फिफ्थ होगा। इसका मतलब क्या, अगर फर्म पांच रुपया कमाएगा तो पांच में से एक रुपया मिलेगा बाबूराव को, ऐसा बोला है। और आगे क्या बोला है, and he should pay rupees six thousand as goodwill. ओ हो हो, चलो भाई डिस्कस करते हैं। दो लोग मिलके बिजनेस कर रहे थे, राजू और श्याम। मान लो हम दोनों हैं, आप और मैं, हमारा बिजनेस तो अच्छा चल रहा है। अब हम क्या कर रहे हैं, हम एक नए पार्टनर को एडमिट कर रहे हैं हमारे फर्म में। मतलब हमारे एग्जिस्टिंग बिजनेस में हम और एक पार्टनर को ला रहे हैं, यस और नो। अभी एक पॉइंट ये आता है कि सर क्यों नए पार्टनर को लाए हम? अरे सुनिए ध्यान से सर, अगर आपको बिजनेस एक्सपांड करना है तो आपको और पैसे की जरूरत पड़ेगी, और अगर आप कोई पार्टनर को एडमिट करेंगे फर्म में तो उससे पैसा मिलेगा ना कैपिटल के नाम पे। जब भी मालिक बिजनेस चालू करता है तो बिजनेस में पैसा इन्वेस्ट करता है ना, तो हम भी जब नए पार्टनर को लेंगे तो उससे पैसा लेंगे ना। क्यों? जो पैसा देगा वो भी तो बिजनेस का मालिक बनने वाला है। मतलब अगर आज बाबूराव ने तीस हजार रुपया लाया तो आज से बाबूराव हमारे बिजनेस में भी मालिक बन जाएगा। मतलब हम दोनों का फायदा क्या हुआ, हमको बैठे बैठे पैसा मिला और एक नया साथी भी मिल गया। बाबूराव को फायदा क्या? बाबूराव को रेडीमेड बिजनेस मिल रहा है जहां पे कम पैसा इन्वेस्ट करके भी वो बिजनेस कर पा रहा है। दूसरा फायदा क्या बाबूराव का सुनना, बाबूराव आज हमारा बिजनेस ज्वाइन करने वाला है और हमारा बिजनेस ऑलरेडी प्रॉफिट मेकिंग है। तो अगर आज बाबूराव हमारा बिजनेस ज्वाइन करेगा तो बाबूराव को भी आज से ही प्रॉफिट में हिस्सा मिलना शुरू हो जाएगा। क्यों सर, बाबूराव को क्या फायदा है? हम दोनों के नाम का फायदा है ना। अरे हम दोनों पार्टनर्स है, हम दोनों ने इतने समय से बिजनेस किया है तो ऑलरेडी हमारे कस्टमर्स है, सप्लायर्स है, हम खरीद रहे बेच रहे, हम बहुत अच्छा बिजनेस कर रहे हैं, मतलब हम ऑलरेडी प्रॉफिट कमा रहे हैं। तो अब सुनना, जो नया पार्टनर आएगा हम उससे क्या लेंगे? कैपिटल लेंगे। ये कैपिटल नया पार्टनर किसको देने वाला है? अरे हम दोनों पार्टनर को नहीं देगा, बिजनेस को देगा। मालिक कैपिटल का पैसा बिजनेस में इन्वेस्ट करता है, तो ये जो नया पार्टनर तीस हजार रुपया कैपिटल ला रहा है, ये बिजनेस में इन्वेस्ट किया है। सर Admission of partner को अकाउंटिंग में क्यों पढ़ रहे हम? अरे सर अगर हम नए पार्टनर को एडमिट करेंगे तो उससे पैसा ले रहे हैं ना, बिजनेस में पैसा आ रहा है ना, तो ट्रांजेक्शन हुआ कि नहीं हुआ? और अगर ट्रांजेक्शन हो रहा तो अकाउंटिंग भी करना पड़ेगा। अभी तक का पुराना सिचुएशन क्या था सर? दो पार्टनर्स, कौन कौन? राजू एंड श्याम। इनका रेशियो क्या था? Profit sharing ratio three is to one. मतलब मान लो अगर टोटल प्रॉफिट फर्म का पांच सौ रुपया है तो ये पांच सौ रुपया राजू और श्याम कैसे बांटेंगे थ्री is to one में? पांच सौ into three upon four and पांच सौ इंटू वन अपॉन फोर, मतलब कितना रुपया थ्री सेवेंटी फाइव एंड रुपया वन ट्वेंटी फाइव। मतलब ओल्ड सिचुएशन के हिसाब से पांच सौ रुपया अगर फर्म कमाए तो राजू को मिलेगा थ्री सेवेंटी फाइव रुपया और श्याम को मिलेगा वन ट्वेंटी फाइव रुपया। अभी देखना न्यू सिचुएशन। हाँ कितने लोग हैं बताइए? तीन लोग। कौन कौन? राजू, श्याम एंड बाबूराव। बाबूराव को कितना शेयर मिल रहा है? पांच में से एक रुपया। और राजू और श्याम का क्या शेयर था? थ्री is to one ना। तो देखो ना आया ना three is to one, four और वन फाइव। पांच में से अगर एक रुपया बाबूराव ने ले लिया तो राजू और श्याम के लिए कितना रुपया बचेगा? अरे चार रुपया बचेगा। मतलब बचा हुआ चार रुपया राजू और श्याम आपस में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे in the ratio of three is to one, यानी तीन रुपया एक रुपया। मतलब अगर टोटल प्रॉफिट पांच सौ रुपया हुआ, राजू को कितना मिलेगा? तीन सौ रुपया मिलेगा। बहुत बढ़िया। श्याम को कितना मिलेगा? सौ रुपया मिलेगा। आणि बाबूराव को कितना? सौ रुपया। राजू का ओल्ड सिचुएशन देखो कितना है, थ्री सेवेंटी फाइव मिलता था राजू को पहले, और अभी बाबूराव के आने के वजह से राजू को कितना मिल रहा? अरे तीन सौ रुपया। इसका मतलब राजू ने कितना रुपया सैक्रिफाइस किया? सेवेंटी फाइव रुपया सैक्रिफाइस किए रे बाबा। और वही सीन अभी देखो इसका बेचारे का, ओल्ड सिचुएशन में शाम को कितना मिलता था? वन ट्वेंटी फाइव। और अभी बाबूराव के आने के बाद शाम बेचारा कितना रुपया ले रहा रे? हाँ, फक्त सौ रुपया। इसका मतलब श्याम ने भी सैक्रिफाइस किया रे। कितना रुपया सैक्रिफाइस किया रे? पच्चीस रुपया सैक्रिफाइस किया रे। और ये सैक्रिफाइस जो कर रहे हैं राजू और श्याम, ये सिर्फ आज करेंगे कि आने वाले हर साल में सैक्रिफाइस करना पड़ेगा? आने वाले हर साल में सैक्रिफाइस करना पड़ेगा। तो अब सुनिए सर, हम राजू और आप श्याम, तो हम दोनों राजू श्याम मिलके बाबूराव को क्या बोलेंगे? अरे बाबूराव, तू आज हमारे बिजनेस में एडमिट हो रहा है, तू कैपिटल ला रहा है, कैपिटल लाया तो एहसान किया क्या? अरे खुद का बिजनेस खोलेगा तभी भी कैपिटल इन्वेस्ट करना पड़ेगा, उसमें क्या बड़ी बात है। ऊपर से कम कैपिटल में बड़े बिजनेस में एंट्री हो रहा, और तेरे को ये रेडीमेड प्रॉफिट मिल रहा है ना, ये हम दोनों की वजह से मिल रहा है, राजू और श्याम की वजह से। आज तक हमने बिजनेस किया है, आज तक मार्केट में हमारा नाम हुआ है, हमारे फर्म को अगर कोई पहचानता है तो हमारे वजह से पहचानता है। मतलब तेरे को आज से प्रॉफिट मिलने वाला है हम दोनों की गुडविल की वजह से। और इनफैक्ट हम बाबूराव को बोलेंगे तेरे को ये प्रॉफिट सिर्फ इस साल नहीं मिलने वाला है, आज से आने वाले हर साल में मिलने वाला है। तो ये रेडीमेड प्रॉफिट का क्रेडिट किसको जाता है? राजू और श्याम को। हमको हमारे नाम का पैसा दे, क्यों? इतने सालों तक हमने मेहनत किया है तो हमारा भी हक बनता है। आज से हम तेरे लिए सैक्रिफाइस कर रहे हैं, तो इस सैक्रिफाइस की कीमत तो दे। और इसीलिए ये कॉन्सेप्ट है sacrifice ratio का। हम लोग रटते हैं old ratio minus new ratio is equal to sacrifice ratio. कितना रटेंगे रे? सैक्रिफाइस का कॉन्सेप्ट समझा ना। अब sacrifice ratio का कॉन्सेप्ट देखो क्या है। सर ये जो सैक्रिफाइस कर रहे हैं ना, how are they sacrificing? Raju is sacrificing seventy five rupees and Shyam is sacrificing twenty five rupees. seventy five versus twenty five दिखता है क्या? थ्री is to one का रेशियो है, ट्वेंटी फाइव वन जा ट्वेंटी फाइव थ्री जा, मतलब राजू तीन गुना सैक्रिफाइस कर रहा है एज कंपेयर टू श्याम। इनका ओल्ड रेशियो क्या था? थ्री is to one, मतलब श्याम अगर एक रुपया कमा रहा था तो राजू तीन गुना कमा रहा था। तो अगर कमाई तीन गुना है राजू की, तो राजू का सैक्रिफाइस भी तीन गुना होना चाहिए। ऐसा नॉर्मली होगा, हमेशा होगा जरूरी नहीं है, नॉर्मली ऐसा ही होगा, ऐसा ही होना चाहिए ना, तो झगड़ा हो जाएगा ना। राजू ऐसा बोलेगा क्या शाम को, अरे एक काम करते हैं ना, सैक्रिफाइस अपन इक्वल करते हैं ना, अपन दो दो रुपया सैक्रिफाइस करते हैं ना। अगर राजू ने ऐसा बोला तो शाम का बोलेगा पता है क्या, वो बाबूराव को रहने दे फिर घर पे, वो बाबूराव को ला रहा इधर, तो उसमें मैं गाय को खाली पकड़ का एक रुपया मेरा एक्स्ट्रा सैक्रिफाइस करा कि मेरे को प्रॉफिट एक रुपया मिलता था ना, मैं सैक्रिफाइस भी एक रुपये करूं। देखो sir, Baburao is admitted as partner in the firm on first April two thousand fifteen on the following terms. तो बाबूराव को हमने एडमिट किया है पार्टनरशिप में हमारे फर्म में, पर क्या टर्म्स रखे हैं? एक टर्म या एक कंडीशन ये था कि बाबूराव को तीस हजार रुपया कैपिटल इन्वेस्ट करना पड़ेगा बिजनेस में, उसको वन फिफ्थ हिस्सा मिलेगा फ्यूचर प्रॉफिट्स में। And the second point is very important, and he should pay, he म्हणजे हु, ही म्हणजे बाबूराव should pay rupees छह हजार एज गुडविल। छह हजार रुपया जो वो बिजनेस में डालेगा, ये छह हजार रुपया कौन लेने वाला है? राजू एंड श्याम को। क्यों? क्योंकि राजू एंड श्याम के गुडविल के वजह से बाबूराव को प्रॉफिट में हिस्सा मिल रहा है। तो बाबूराव का फर्ज है कि वो इनके गुडविल का पैसा इनको दे। और ये जो छह हजार है राजू और श्याम को मिलेगा कौन से रेशियो में? sacrifice ratio में, जो कितना ढूंढ के निकाला अपन ने, थ्री टू वन। एंड ये सैक्रिफाइस जो रेशियो है ये बिल्कुल ओल्ड रेशियो जैसा ही था। मतलब we can say in normal cases sacrifice ratio will always be equal to the old ratio. तो फॉलोइंग टर्म्स और टर्म्स क्या है देखना, सेकंड थर्ड फोर्थ में क्या हो रहा है, स्टॉक रिड्यूस हो रहा है टेन परसेंट, फर्नीचर रिड्यूस हो रहा है ट्वेंटी परसेंट, आर डी डी हो रहा है फाइव परसेंट और जमीन बिल्डिंग को अप्रिशिएट करना है ट्वेंटी परसेंट। मतलब दिख रहा है एसेट्स का वैल्यू कम ज्यादा कम ज्यादा हो रहा है। इसका मतलब क्या सुनना, जब नया पार्टनर आता है ना तो नया पार्टनर क्या बोलता है पता है ओल्ड पार्टनर्स को, भाई तुम क्या करो, तुम्हारे बिजनेस को रिवैल्यू करो वापस से। क्यों? अभी नया पार्टनर आ रहा है तो आज से ये फर्म का एसेट लाइबिलिटीज में भी बाबूराव का हिस्सा रह जाएगा। तो हम क्या करेंगे पता है क्या, राजू और श्याम पूरे बिजनेस के एसेट्स का वैल्यूएशन निकालेंगे फिर से और देखेंगे आज के तारीख में इन एसेट्स का क्या वैल्यू है। अगर कोई बिजनेस है जिसका टोटल वर्थ एक करोड़ रुपया है, जिसके एसेट्स एक करोड़ के है, तो उसमें भी नए पार्टनर का एडमिशन तीस हजार के कैपिटल में होएगा, हो पाएगा? बिल्कुल नहीं हो पाएगा ना। तो रीवैल्यूएशन बहुत जरूरी है। मतलब नया पार्टनर एडमिट होगा, उससे हम पैसा तो लेंगे, उससे हम कैपिटल गुडविल दोनों लेंगे, पर साथ साथ हमारे एसेट्स का रीवैल्यूएशन भी करेंगे। मेरे को बताओ एसेट्स का रीवैल्यूएशन कभी करोगे? नए पार्टनर के आने के बाद कि पहले? जब रीवैल्यू होगा उसके बाद ही हम नए पार्टनर को बोलेंगे ना, देख मेरा एसेट का वैल्यू अभी ताजा ताजा इतना है, बोल कितना रुपया देगा। Question says prepare profit and loss adjustment account. दिख रहा है sir, profit and loss account नहीं बनाना है, क्वेश्चन में बैलेंस शीट दिया है, मंजे क्वेश्चन का फाइनल अकाउंट पहले ही बन गया है। अब क्वेश्चन क्या बोलता है, to prepare profit and loss adjustment account. Why adjustment? सुनो सर, कुछ एसेट्स के वैल्यू बढ़ रहे हैं और कुछ एसेट्स के वैल्यू कम हो रहे हैं, यस और नो। अगर एसेट्स का वैल्यू बढ़ेगा तो प्रॉफिट होगा कि लॉस? तो ये प्रॉफिट और लॉस को रिकॉर्ड करने के लिए हम profit and loss adjustment account बना रहे हैं। सर एडजस्टमेंट अकाउंट क्यों? अरे profit and loss account already बन गया है, बिजनेस का प्रॉफिट लॉस पहले से ही निकाला हुआ है, अब हम उस नेट प्रॉफिट में ये चेंजेस को एडजस्ट करने वाले हैं। आ, आगे बोला पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बनाने के लिए, तो पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट तो वैसे भी बनाना पड़ेगा, क्यों? पार्टनर्स का सारा सेटिंग उसमें होएगा।
फिर बोला है देखो balance sheet of the new firm. देखो ना क्वेश्चन में जो बैलेंस शीट दिया है कितने पार्टनर्स दिखते हैं। हाँ, अब सॉल्यूशन में जब हम नया बैलेंस शीट बनाएंगे, balance sheet of new firm, बताओ कितने पार्टनर्स होंगे। अरे वाह क्या बात है रे, बहुत बढ़िया। तो ये तीन चीजें अपने को बनानी है। अपन चौथी चीज और बनाएंगे, क्या देखना ध्यान से। हाँ, अरे कैश अकाउंट भी बनाना पड़ेगा ना। क्यों सर? क्वेश्चन में कैश इन हैंड कितना है? अरे तो ये कैश का बैलेंस चेंज होगा ना, होएगा ना, नया पार्टनर कैपिटल ला रहा है, गुडविल भी ला रहा है, वो हम बांट रहे, तो पूरा चेंजेस किधर रिकॉर्ड करेंगे? कैश अकाउंट में। खाली एक पॉइंट क्या इंपॉर्टेंट रहेगा पता है, ये कैश अकाउंट जो है ये बनेगा वर्किंग नोट का हिस्सा। So are you all ready to draw the columns? You can see मैंने जॉइंट पेज लिया है, ऐसे ही जॉइंट पेज लिया है, कंपलसरी नहीं है जॉइंट पेज लेना है, बट सिंस हम पहला क्वेश्चन कर रहे हैं जॉइंट पेज लोगे तो मजा आएगा थोड़ा और अच्छे से समझ में आएगा। तो जॉइंट पेज लेना, लेफ्ट और राइट, एक पेज पे दो कॉलम्स दिखता है, profit and loss adjustment account और उसके नीचे पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, उसके बाद राइट साइड पे न्यू बैलेंस शीट और फिर उसके नीचे कैश अकाउंट। क्वेश्चन वन है, चलो भाई सबसे पहले लिख देंगे हमारे इसमें भी question one, in the books of firm ऐसा लिखा है क्योंकि कुछ फर्म का नाम नहीं दिया तो हम भी ऐसे ही लिखेंगे। Profit and loss adjustment account है, डेबिट क्रेडिट दो साइड है, इसमें रिकॉर्ड करेंगे चेंजेस। हाँ पता है ना, मैंने बोला ना एसेट लायबिलिटीज में जो चेंजेस होगा। मेरे को बताओ अगर एसेट का वैल्यू बढ़ेगा तो प्रॉफिट की लॉस किधर रिकॉर्ड करेंगे, क्रेडिट की डेबिट? ऑब्वियसली क्रेडिट और इनकम गेन्स एंड प्रॉफिट। अगर एसेट का वैल्यू कम हुआ तो फायदा की लॉस, लॉस किधर रिकॉर्ड होगा? बस सिंपल डेबिट। तो अगर नुकसान हुआ तो debit, debit all expenses and losses. उसके बाद पार्टनर्स कैपिटल है, ये तो नॉर्मल है। यहाँ पे अभी बताइए कितने पार्टनर्स थे? तीन पार्टनर है ना। चलो फिर लिखते हैं क्या क्या, राजू, श्याम और तीसरा है बाबूराव। सो राजू, श्याम एंड बाबूराव। आगे चलते हैं, new balance sheet as on. नया बैलेंस शीट कौन से तारीख को बनेगा? इकतीस मार्च नहीं, इकतीस मार्च नहीं, फर्स्ट अप्रैल को नया बैलेंस शीट बनेगा। अरे भैया नया बैलेंस शीट क्यों बना रहे? क्योंकि हम नए पार्टनर को एडमिट कर रहे हैं। नया पार्टनर कभी आया? देखो लिखा है Baburao is admitted as a partner on first April two thousand fifteen. तो न्यू बैलेंस शीट भी बनेगा फर्स्ट अप्रैल टू थाउजेंड फिफ्टीन को। और फिर वर्किंग नोट में कैश अकाउंट तो है ही। अब ये पूरे क्वेश्चन में ना हम एक चीज तो कंफर्म लिख के रख देंगे, क्या पता है न्यू बैलेंस शीट में पार्टनर्स कैपिटल कितने लोग? तीन। कौन कौन? राजू, Shyam and Baburao. क्यों? अभी नए बैलेंस शीट में नए पार्टनर की एंट्री हो रही है, तो पहले के दो तो रहेंगे ही एज it is, तीसरा भी आ जाएगा। अब हम क्वेश्चन को एनालाइज करेंगे। ये क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए अपने पास सॉल्यूशन में कितने फॉर्मेट्स है, मतलब अब ये क्वेश्चन के सारे पोस्टिंग्स एडजस्टमेंट्स अपने को उठा उठा के ये चारों में से एक एक में फेंकते जाना है। अब कौन सा वाला किधर जाएगा सुनो ध्यान से। अभी देखो ये क्वेश्चन में दिख रहा है, पहले बैलेंस शीट दिया हुआ है, बैलेंस शीट के एसेट्स है और ये लाइबिलिटीज है। ये जो बैलेंस शीट है ये कितने लोग का बैलेंस शीट है? अरे ये तो पुराना बैलेंस शीट है ना, ये दो लोग का बैलेंस शीट है, मतलब ये एसेट लाइबिलिटीज भी दो लोग के हैं, राजू और श्याम के। तो ये जो एसेट्स लाइबिलिटीज दोनों के थे ये तीसरे के आने के बाद भी रहेंगे ना। अरे इसके वैल्यू थोड़े बहुत ऊपर नीचे होंगे पर ये एसेट्स ऐसे के ऐसे ही रहेंगे। इसका मतलब ये सारे एसेट्स को हम किधर पोस्ट करेंगे? क्यों? ये जो bills receivable, debtor, stock, furniture, जमीन, बिल्डिंग दो पार्टनर्स के थे, ये अब नए आने के बाद तीनों के हो जाएंगे। तो इतना बोल सकते हो क्वेश्चन का जो ये एसेट्स है ये पूरे न्यू बैलेंस शीट के एसेट्स में चले जाएंगे। हाँ, अभी कुछ लोग ये सोचते रहेंगे सर कैश इन हैंड क्यों आपने इग्नोर किया? अरे कैश इन हैंड तो कैश अकाउंट में जाएगा, देखो ना, क्योंकि अलग से कैश अकाउंट बनाया हमने, तो ये किधर ट्रांसफर करेंगे बताओ? कैश अकाउंट में अलग से। कैश अकाउंट के कहां पे है बताओ मेरे को, कैश अकाउंट के किधर, डेबिट में कि क्रेडिट में? अरे डिसोल्यूशन वाला लॉजिक यूज करो, समझ में आएगा। क्या बात है सर, एसेट्स ऑलवेज डेबिट, इसको हम लिख देंगे to balance brought down, cash account है तो टू बैलेंस ब्रॉट डाउन लिखेंगे, सिंपल। चलो अब लायबिलिटीज बताइए, कैपिटल्स किधर लेके जाएंगे बताइए? कैपिटल जाएगा पार्टनर्स कैपिटल में, किधर, डेबिट की क्रेडिट? अरे लायबिलिटीज ऑलवेज क्रेडिट, तो इसको भी पीसीसीआर पार्टनर्स कैपिटल के क्रेडिट में क्या लिखेंगे? By balance brought down. अच्छा फिर नेक्स्ट बताओ, ये क्रेडिटर्स और बिल्स पेबल कहां जाएंगे? अरे जो पहले लायबिलिटी थे वो आज भी लायबिलिटी है, वो कल भी लायबिलिटी रहेंगे। मतलब पहले जो पैसा जाने वाला था वो अभी भी जाएगा। नए पार्टनर के आने के बाद क्या उधारी देंगे नहीं क्या? अरे वो तो देना ही पड़ेगा। हाँ general reserve, sir general reserve कितना रुपया जनरल रिजर्व का बताइए मेरे को, कितना रुपया जनरल रिजर्व का? हाँ ये छह हजार रुपया जमा किया था किसने? राजू ने, श्याम ने। ये पैसा ऑब्वियसली फ्यूचर में जाने वाला है, कर के लिए लायबिलिटी है, कोई गलत नहीं है, पर ये जमा किया था दो लोग ने मिलके। अभी तीसरा नया पार्टनर आ रहा है, तो अभी राजू और श्याम क्या बोलेंगे? अभी अगर जनरल रिजर्व खड़ा करना है तो तीनों मिलके वापस से जीरो से खड़ा करेंगे। जो हमारा पैसा था, जो हमने बचा बचा के जमा किया था, वो आज हम दोनों आपस में बांट लेंगे, ऐसा राजू और श्याम बोलेगा। ये दोनों ओल्ड पार्टनर्स है तो ये आपस में बांट लेंगे अपने ओल्ड वाले रेशियो में। क्या था ओल्ड रेशियो इनका? पिछला पुराना प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो क्या था?
बस खत्म। तो जनरल रिजर्व क्या करेंगे, ओल्ड पार्टनर्स डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। तो कहां पे बांटेंगे पार्टनर्स को, कौन से वाले अकाउंट में बताओ तो जरा। ऑब्वियसली पार्टनर्स कैपिटल में, डेबिट या क्रेडिट, ऑब्वियसली पीसीसीआर। सो ये बांट देंगे हम पार्टनर्स कैपिटल के क्रेडिट में इन ओल्ड रेशियो। क्यों? ओल्ड पार्टनर्स का पैसा तो ओल्ड रेशियो में ही बटेगा, सिंपल। तो ये दोनों को बांटेंगे या तीनों को बांटेंगे क्या? अरे ओल्ड वालों का है, देखो ना इधर दो ही लोग है, तो ये पैसा भी दोनों का है, तो दोनों को ही बांटेंगे। तो ओल्ड रेशियो ओल्ड पार्टनर्स खत्म। अभी सुनो, अभी एडजस्टमेंट्स है सर, ये हिस्सा दिख रहा है, ये एडजस्टमेंट्स का हिस्सा है ना। ये देखो, ये हुआ अपना, बोल सकते हो टेबल पोस्टिंग, तो इसका एक इफेक्ट, ये सारे क्या है एडजस्टमेंट, इसके कितने इफेक्ट होंगे, बस सिंपल। तो एडजस्टमेंट पढ़ के टिक करते हैं ना यार, तो इधर भी टिक करेंगे। पहला, Baburao is to pay thirty thousand as his capital. Baburao का कैपिटल किधर दिया है क्वेश्चन में? अगर बाबूराव का कैपिटल ही नहीं है तो बाबूराव का कैपिटल को टिक होएगा। उसके बाद बाबूराव गुडविल भी लाने वाला है छह हजार रुपए का। बाबूराव का गुडविल किधर दिख रहा है सर? बैलेंस शीट जो है वो बाबूराव का है ही नहीं, उसमें तो पुराने दो पार्टनर्स है, तो इसके लिए किसी को भी टिक करेंगे ही नहीं। आगे देखते हैं, देखो स्टॉक के ऊपर एडजस्टमेंट है, फर्नीचर, डेटर, जमीन, बिल्डिंग। तो स्टॉक को टिक, फर्नीचर को टिक, आर डी डी को टिक, यानी डेटर्स को टिक सॉरी, और जमीन बिल्डिंग को टिक। तो सबसे पहले हम लोग टेबल को पोस्ट करेंगे और फिर एडजस्टमेंट्स करेंगे। तो टेबल में जिधर जिधर टिक है उधर वो अमाउंट्स को किधर लिखना पड़ेगा, इनर में, और एक लाइन छोड़ देंगे। शुरू करते हैं सॉल्व करना। सबसे पहला चलो एसेट्स, सबसे पहला कैश इन हैंड जाएगा कैश अकाउंट में, कैश अकाउंट के डेबिट में टू बैलेंस ब्रॉट डाउन, चलो लिख देंगे five thousand seven fifty. Next bills receivable assets में कोई टिक नहीं तो सीधा बाहर फेंक देंगे न्यू बैलेंस शीट के एसेट्स में। तो बिल्स रिसीवेबल नाइन थाउजेंड सीधा बाहर फेंक देंगे हम। फिर debtors twenty four thousand inner column में और एक लाइन छोड़ देंगे। Stock thirty thousand inner column में, फिर से एक टिक है इनर कॉलम में। फर्नीचर दो हजार दो सौ पचास अगेन इनर कॉलम में दो हजार दो सौ पचास। जमीन और building thirty seven thousand five hundred again inner column में। अब लाइबिलिटीज को पोस्ट करेंगे। लाइबिलिटीज में कैपिटल जाएगा पार्टनर्स कैपिटल के क्रेडिट में, हम लिखेंगे बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन।
दो partners forty five twenty five, Raju Shyam, तो राजू के इसमें फोर्टी फाइव थाउजेंड, श्याम में ट्वेंटी फाइव थाउजेंड और बाबूराव में डैश। क्यों? ये पुराना पार्टनर नहीं है तो इसका ऑलरेडी कोई कैपिटल नहीं है। क्रेडिटर्स और बिल्स पेबल लाइबिलिटी है ट्वेंटी एट थाउजेंड, साढ़े चार हजार लाइबिलिटीज में लिख देंगे। Creditors bills payable twenty eight thousand and four thousand five hundred, eight thousand, four thousand five hundred. और लास्ट में जनरल रिजर्व, जनरल रिजर्व को बांटेंगे पार्टनर्स कैपिटल में, तो पार्टनर्स कैपिटल के क्रेडिट में लिख देंगे बाय जनरल रिजर्व। क्या रेशियो है? थ्री is to one. बताइए कितने लोगों को बांटेंगे? ऑब्वियसली दो लोग को सर। तो सर रेशियो है ना, तो working note, working note, come on, दूसरा वर्किंग नोट जनरल रिजर्व, हाँ कितना रुपया है? छह हजार। ये बांटेंगे दो लोग में, Raju and Shyam in the ratio of three is to one, मतलब छह हजार गुनीले तीन डिवाइड बाय फोर एंड छह हजार गुनीले one divide by four, four one जा फोर, तीन जा सिक्सटी, शून्य शून्य, so fifteen hundred into three will give you four thousand five hundred and fifteen into one will give you one thousand five hundred. आ गया भाई, चलो four thousand five hundred and one thousand five hundred. अब हो गया पोस्टिंग्स, अब करेंगे एडजस्टमेंट। पहला adjustment, Baburao is to pay thirty thousand as his capital. Baburao तीस हजार रुपए इन्वेस्ट करेगा बिजनेस में ना। अरे हम अकाउंटिंग कर रहे हैं, हम किसके पॉइंट ऑफ व्यू से सोचेंगे मेरे को बताओ? ऑब्वियसली बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू। तो हम क्या बोलेंगे, पैसा आया कि गया? बाबूराव तीस हजार रुपया दे रहा है, क्या दे रहा है पैसा? मंजे एग्जैक्टली कैश। तो पहला इफेक्ट कौन से अकाउंट में आएगा? कैश अकाउंट में। बताइए कैश अकाउंट का डेबिट की क्रेडिट? बाबूराव ने तीस हजार रुपया कैपिटल दिया, मतलब हमारे बिजनेस में तीस हजार रुपया कैश आया, डी डेबिट, एक्शन से अकाउंटिंग। तो चलो डेबिट में क्या लिखेंगे? डेबिट में to Baburao's capital account, simple तीस हजार रुपया। और बताइए सेकंड इफेक्ट किधर? सर सेकंड इफेक्ट जाएगा बाबूराव कैपिटल अकाउंट में, यानी कैपिटल अकाउंट में सेकंड इफेक्ट। और कैपिटल अकाउंट में किधर? क्रेडिट। क्यों क्रेडिट? बाबूराव ने पैसा दिया, Baburao has given the money, rule says credit the giver. चलो भाई क्रेडिट कर देंगे। क्रेडिट में क्या लिखेंगे? बाय, अरे कैश अकाउंट ना, चलिए तो बाय कैश अकाउंट किधर? बाबूराव के कॉलम में कितना रुपया?
थर्टी थाउजेंड रुपया। पहले एडजस्टमेंट में और एक हिस्सा है दूसरा, क्या बोला है, and Baburao should also pay छह हजार एज गुडविल। मतलब बाबूराव छह हजार देगा तो हम क्या बोलेंगे, बिजनेस में छह हजार रुपया आया डी डेबिट। ये छह हजार रुपए का गुडविल कैसे आएगा, बाबूराव कैसे ला रहा है, कैश में। तो पहला इफेक्ट किधर, कैश अकाउंट के डेबिट में क्या लिखेंगे, ध्यान से सुनना, अभी इधर लिखेंगे टू गुडविल अकाउंट, क्योंकि ये पैसा गुडविल का है। बाबूराव ने ये पैसा खुद के लिए नहीं लाया है, बाबूराव ने ये पैसा गुडविल के नाम पे दिया है फर्म को, तो टू गुडविल अकाउंट छह हजार। अब सिंपल चीज बताइए, ये छह हजार रुपया जो गुडविल का है ये किसको मिलेगा? छह हजार रुपया ये गुडविल का पैसा किसके लिए लाया है बाबूराव ने? ओल्ड पार्टनर्स के लिए, राजू एंड श्याम के लिए, क्योंकि राजू एंड श्याम ही तो है जो सैक्रिफाइस कर रहे हैं फॉर बाबूराव। तो राजू एंड श्याम को ये पैसा मिलेगा तो राजू एंड श्याम का फायदा कि नुकसान? तो राजू एंड श्याम का अगर फायदा है तो प्रॉफिट है, तो क्रेडिट की डेबिट। चलो भाई फिर राजू एंड श्याम को क्रेडिट कर देंगे और क्या लिखेंगे, बाय गुडविल। यहाँ पे डबल इफेक्ट नहीं तो जरा ध्यान से। एंड कौन से रेशियो में बांटेंगे, sacrifice ratio which is nothing but equal to old ratio, that is three to one. और थ्री टू वन वापस ढूंढने का जरूरत है छह हजार का, अरे ऑलरेडी कैलकुलेट किया हुआ है four thousand five hundred and one thousand five hundred. इसका मतलब अगर पार्टनर को फायदा हुआ तो पार्टनर को क्रेडिट और पार्टनर का नुकसान पार्टनर को डेबिट। चलो अभी तो नॉर्मल अपना फाइनल अकाउंट एडजस्टमेंट से पहला देखो क्या बोला है, स्टॉक को रिड्यूस करना है टेन परसेंट और फर्नीचर को रिड्यूस करना है ट्वेंटी परसेंट। क्या करेंगे बताइए, पहला इफेक्ट जल्दी से। तो स्टॉक से लेस, फर्नीचर से लेस। चलो बड़ा भी ध्यान से देखना, स्टॉक में मैं क्या लिखूंगा पता है, लेस रिटर्न ऑफ। स्टॉक में डेप्रिसिएशन मत लिखना, स्टॉक में डेप्रिसिएशन नहीं होता। तो less written off at the rate ten percent, ten percent माने तीन हजार, माइनस कर देंगे, बाहर चला जाएगा ट्वेंटी सेवन थाउजेंड। इसके बाद फर्नीचर, फर्नीचर लेस, इधर तो लिख देंगे डेप्रिसिएशन, ऑब्वियस सी बात है, at the rate twenty percent. चलो भाई ट्वेंटी परसेंट, दो हजार दो सौ पचास का टेन परसेंट is दो सौ पच्चीस, दो सौ पच्चीस का डबल चार सौ पचास। अरे बराबर ना, सिंपल है तो ओरली हो गया। सेकंड इफेक्ट बताइए इसका, स्टॉक का वैल्यू कम हो गया, फर्नीचर का वैल्यू कम हो गया, मेरा एसेट का वैल्यू कम हो गया, तो मेरे लिए प्रॉफिट है कि लॉस? और लॉस को कहां पे रिकॉर्ड करेंगे, profit and loss adjustment account के डेबिट साइड में। इंपॉर्टेंट चीज क्या है सुनना ध्यान से, यहाँ पे we will not write depreciation, we will write the name of asset. मतलब हम यहाँ पे लिखेंगे टू स्टॉक अकाउंट। इसका मतलब हम क्या बोलना चाह रहे हैं, कि प्रॉफिट एंड लॉस में हमने तीन हजार रुपया एडजस्ट किया है स्टॉक के लिए, टू स्टॉक अकाउंट। तो दूसरे का क्या लिखेंगे बताइए? दूसरा क्या था सर? फर्नीचर का भी वैल्यू कम हुआ तो उसके लिए भी डेबिट करेंगे, तो फोर फिफ्टी के लिए क्या लिखेंगे? To furniture account, perfect, four fifty. R D D is to be provided at five percent on the debtors. क्या करेंगे आरडीडी को? डेटर से लेस, परफेक्ट, चलो लेस आरडीडी। अभी यहाँ पे old R D D new R D D ऐसा कुछ लिखने का गरज ही नहीं है, सीधा R D D less R D D five percent, five percent माने टेन परसेंट का आधा, ट्वेंटी फोर थाउजेंड का टेन परसेंट एक जीरो का यानी चौबीस सौ, चौबीस सौ का आधा बारह सौ, एक हजार दो सौ रुपया माइनस कर देंगे, आ जाएगा twenty two thousand eight hundred. Second effect बताइए सर, फायदा है कि नुकसान आरडीडी की वजह से? आरडीडी मतलब शायद पैसा डूबेगा तो डेटर से कम पैसा आएगा कि ज्यादा पैसा आएगा? ऑब्वियसली डेटर से कम पैसा आएगा, इसीलिए तो लॉस है, और लॉस मतलब डेबिट। तो चलो डेबिट में लिखेंगे टू आरडीडी, यहाँ पे तो आरडीडी लिखेंगे, टू आरडीडी और टू आरडीडी अकाउंट रुपया वन थाउजेंड टू हंड्रेड। लास्ट बच गया land and buildings to be appreciated. जमीन बिल्डिंग को एप्रिशिएट करना है, एप्रिशिएट करना है मतलब क्या होएगा? एसेट का वैल्यू बढ़ेगा कम होगा? ऑब्वियसली सर एप्रिशिएट कर रहे हैं, डेप्रिसिएशन का उल्टा है, एप्रिशिएट करने की वजह से वैल्यू बढ़ेगा, बढ़ेगा तो ऐड, तो चलो ऐड एप्रिसिएशन, जैसे लेस डेप्रिसिएशन वैसे ऐड एप्रिसिएशन। एप्रिसिएशन कितना रुपया? ट्वेंटी परसेंट। चलो एप्रिसिएशन ट्वेंटी परसेंट, दस टक्का उसका डबल थी thirty seven thousand five hundred का टेन परसेंट आएगा थ्री सेवन फाइव जीरो, इसका double three seven five zero, आठ सात पंद्रह एक सात आएगा सात हजार पांच सौ। ऐड करना है ध्यान से, लेस मत करना, कंटिन्यू लेस लेस कर रहे तो लेस करने का आदत हो जाता है, ध्यान से अननेसेसरी मिस्टेक होएगा अक्सर। ऐड कर देंगे तो ये तो जीरो आ गया, एट सेवन फिफ्टीन आ जाएगा forty five thousand. Second effect बताइए, चलिए फायदा कि नुकसान? ऑब्वियसली फायदा, फायदा माने प्रॉफिट, प्रॉफिट माने क्रेडिट, तो क्रेडिट में क्या लिखेंगे? बाय जमीन एंड बिल्डिंग। अकाउंट है तो ऑब्वियसली अकाउंट तो लिखना ही पड़ेगा। कितना? सात हजार पांच सौ रुपया। अभी क्लोजिंग शुरू करें। चलो सबसे पहले तो यही profit and loss adjustment account close करेंगे। चलो क्लोज करते हैं। बताइए भाई क्रेडिट साइड बड़ा है कि debit? Yes sir, credit side is greater.
तो एसेट रीवैल्यू करने की वजह से हमको फायदा हुआ कि नुकसान? मैं क्या लिख रहा हूं पहले देखना, ध्यान से ऑब्जर्व करो फिर कॉपी करो। To profit on revaluation, yes और no? To profit on revaluation transfer to, बताइए किसको ट्रांसफर करेंगे? सारे पार्टनर्स को कि सिर्फ ओल्ड पार्टनर्स को? अरे कभी रीवैल्यू किया, बिफोर एडमिशन रीवैल्यू कर रहे, तो बिफोर एडमिशन कितने पार्टनर्स है? दो पार्टनर। तो बिफोर एडमिशन का जो भी प्रॉफिट है सबका है कि सिर्फ पुराने पार्टनर्स का है? तो ये जो रीवैल्यूएशन पे प्रॉफिट मिला है इस पे किसका हक बनता है? Is it making sense? So to profit on revaluation transfer to old partners capital account. तो देखो सर दो लोग को बांटेंगे, कौन कौन? राजू आणि श्याम। राजू आणि श्याम। कितना आएगा रे? देखो ढूंढ लेते, पांच पांच दस एक, पांच और दो सात, आठ पंद्रह एक, चार और एक पांच और दो सात। मेरे को आता है two thousand eight fifty. Two thousand eight fifty का profit will be distributed to Raju and Sham in the ratio of three to one. चलो फिर two eight five zero into three upon four और शाम के इसमें two thousand eight fifty into one upon four, four six are twenty four, seven are twenty eight, four one are four, one zero four two are eight point five, सात सौ बारह पॉइंट फाइव आ रहा है। ओके, सात सौ बारह पॉइंट फाइव मतलब कितना राउंड ऑफ करेंगे बताइए? सेवन वन, हाँ सेवन वन थ्री। अब सबसे इंपॉर्टेंट देखिए, अब ये टू एट फाइव जीरो मतलब राजू का हिस्सा निकालने के लिए कुछ मल्टीप्लाई डिवाइड मत करो, सिंपल बताओ क्या करोगे बताइए। सर दो हजार आठ सौ पचास में से अगर सात सौ तेरह रुपया शाम को मिल गया तो बचा हुआ हिस्सा राजू का, तो two thousand eight fifty minus सात सौ तेरह, चलो भाई देख लेते हैं, two thousand one thirty seven, two thousand one thirty seven and सात सौ तेरह रुपया। अभी टोटल लेके देख लो, seven three ten one four one five one seven eight and two, perfect. Second effect बताइए जल्दी से, second effect. Obviously sir partners को बांट रहे हैं तो पार्टनर को ही बांटेंगे ना, तो पार्टनर्स कैपिटल में क्रेडिट में क्यों? अरे टू है ना, टू का सेकंड इफेक्ट क्या बनेगा? बाय, सिंपल। तो चलो क्या लिखेंगे, बाय क्या, बाय क्या, by by profit and loss adjustment account, उधर से आ रहा है ये ये amount, by profit and loss adjustment account.
और ब्रैकेट में लिखना प्रॉफिट, क्योंकि ये प्रॉफिट हम two thousand one thirty seven and seven one three, ध्यान से अमाउंट लिखना। चलो भाई टोटल ले लो। ऑब्वियसली क्रेडिट साइड ही ज्यादा है, डेबिट में तो कुछ है ही नहीं। Thirty seven ten one eleven one six four ten four fourteen two sixteen and one fifty six thousand one thirty seven मेरे को आता है इसका टोटल। राजू का, श्याम का डेढ़ डेढ़ तीन हजार, twenty eight thousand, twenty eight thousand seven one three, twenty eight thousand seven one three and Babu Rao का थर्टी थाउजेंड। ये सेम टोटल आ जाएगा डेबिट में भी, fifty six thousand one thirty seven, twenty eight thousand seven one three and thirty thousand. ओ भाई अभी ध्यान से सुनो, ये इनका जो बैलेंस है किधर जाएगा रे ये बैलेंस? हाँ मेरे को बस यही पता था, बहुत बढ़िया। किधर जाएगा ये बैलेंस? ये डिसोल्यूशन है, पैसा बचेगा, पार्टनर्स को आपस में बांट दो और पार्टनर्स कल्टी। अगर इसको कैश में ट्रांसफर किया तो क्या होगा सर? सारे पार्टनर्स को उनका पैसा मिल जाएगा, तो कैपिटल will become zero, और बैलेंस शीट में अगर कैपिटल ही नहीं रहेगा बिजनेस कैसे चलेगा? पार्टनर्स कैपिटल का जो बैलेंस है वो तो बैलेंस शीट में जाएगा ही, कैश अकाउंट का बैलेंस भी बैलेंस शीट में जाएगा। सबसे पहले ये profit loss adjustment account close होएगा। ये क्लोज होने के बाद इसका बैलेंस किधर जाएगा? पार्टनर्स कैपिटल के अंदर। फिर पार्टनर्स कैपिटल का बैलेंस क्लोज होने के बाद बैलेंस शीट में, और कैश अकाउंट क्लोज होने के बाद फिर बैलेंस शीट में। पोजीशन समझ रहा है क्या? तो ये आएगा to balance carried down fifty six thousand one thirty seven, twenty eight thousand seven one three and thirty thousand. ये जाएगा बैलेंस शीट में, लिख के रखा हुआ है अपन ने पार्टनर्स कैपिटल। तो राजू के सामने, राजू के सामने fifty six one thirty seven, Shyam के सामने twenty eight seven one three and Baburao के सामने थर्टी थाउजेंड। चलो टोटल लेते हैं, फोर वन फाइव तो eight fifty, six eight fourteen, six eight fourteen one six two eight three eleven. हाँ तो वन लाख फोर्टीन ही है बाबा, मैंने किधर कुछ बोला, वन लाख फोर्टीन ही तो लिखा है। कैश को क्लोज करो फिर, अभी कैश का बैलेंस लेना है वो ध्यान से। कैश का डेबिट साइड ज्यादा आ रहा है, forty one thousand seven fifty, forty one thousand seven fifty. तो क्या लिखेंगे सर इधर? बाय Balance carried down ना, हम ये बैलेंस को कैरी कर रहे हैं बैलेंस शीट में, तो by balance carried down, credit में ही बैलेंस बच रहा है। सो बैलेंस कैरिड डाउन मतलब this balance will be transfer to balance sheet. Balance sheet में क्या लिखने का, कैश। क्वेश्चन में क्या दिया था देखो ना, कैश इन हैंड, इधर भी लिख देंगे cash in hand, cash in hand forty one thousand seven fifty. और लास्ट में बैलेंस शीट का टोटल लेंगे और बैलेंस शीट टैली हो जाएगा। देखते हैं कितने पे टैली हो रहा है। Eight five thirteen three fifty, eight five thirteen one five eight thirteen four seventeen one two two four, one lakh forty seven thousand three fifty पे टैली हो रहा है रे। हाँ वही तो, three fifty two nine eleven two thirteen twenty twenty one twenty six one twenty seven twenty seven two two four six six and eight fourteen, one lakh forty seven thousand three fifty पे हो गया टैली। पहला क्वेश्चन। इसी तरह हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और पढ़ते रहिए Admission of partner. फिर मिलेंगे नए क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए take care and have a nice time guys, see you soon, bye.